Hello dear friends, so finally once again welcome back to my YouTube channel. प्यारे बच्चों, एयरफोर्स का नेक्स्ट वैकेंसी कब आ रहा है, बच्चे बहुत परेशान हैं। आप मैं आज बात करने वाला हूं, तीन महीने का टाइम बचा हुआ है। बहुत बच्चे वैकेंसी का वेट करते रहेंगे, बहुत बच्चे एडमिट कार्ड्स का वेट करते रहेंगे, बहुत बच्चे इस चीज़ का वेट करेंगे कि सर मैं इसका वेट कर रहा हूं और ऐसे ही समय निकल जाएगा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें आज करने वाला हूं आप सभी के साथ, जो एयरफोर्स का नेक्स्ट एग्जाम जीरो सेकेंड 2024 देने जा रहे हैं। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स पर बात करूंगा। केवल एग्जाम के लिए क्या जरूरी है सर, आज से किस तरह पढ़ना होगा। प्लीज ये पंद्रह मिनट का वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तीन महीने का समय लगभग बचा हुआ है, मार्च के लास्ट में कंफर्म एग्जाम हो चुका होगा। अभी क्या करना चाहिए सर, किस तरह से पढ़ना चाहिए, मैं बहुत कंफ्यूज हूं। चाहे आप एक्स की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बाई की तैयारी कर रहे हो, किसी भी चीज की आप तैयारी कर रहे हो, चाहे वो एक्स हो या बाई हो, किस तरीके से आपको पढ़ना होगा जिससे कि एग्जाम क्लियर हो जाए। चाहे वो एक्स हो चाहे बाई हो, किस तरीके से मुझे पढ़ना होगा कि एग्जाम क्लियर हो जाए। तो मैं टाइम वेस्ट ना करते हुए अभी सीधे चलता हूं और आपको बताता हूं कि तैयारी किस तरीके से करनी पड़ेगी, ठीक है ना। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अभी आगे, हम लोग इसको आगे बढ़ते हैं और यहाँ हटाते हैं, ठीक है ना। किस तरीके से एग्जाम क्लियर करना होगा सर, क्या उसके लिए स्ट्रेटजी अपनानी पड़ेगी, ध्यान से सुनिएगा एक बार। मैं बात कर रहा हूं Airforce Next Vacancy के, मैं बात कर रहा हूं Airforce Next Vacancy, याद रखिएगा जो इंटेक जीरो सेकेंड 2024 आने वाला है, एयरफोर्स का जो इंटेक 2024 आने वाला है, उसके लिए सर क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कैसे मुझे पढ़ना होगा, कैसे सर तैयारी करनी होगी, मैं आज इस पर बात करने वाला हूं। याद रखिएगा पॉइंट बाय पॉइंट मैं आपको बात करूंगा, सारी चीजें आपके सामने क्लियर होऊंगा। सबसे पहली बात, सबसे जो इंपॉर्टेंट बात होगी वो क्या होगी, सबसे इंपॉर्टेंट बात होगी, आज से एग्जैक्ट तीन महीने का समय बचा हुआ है, थ्री मंथ्स का समय बचा हुआ है। बच्चा अभी भी इस वैकेंसी के चक्कर में बैठा रहता है। पढ़ने वाले बच्चे लाइब्रेरी ज्वाइन करके पढ़ना शुरू कर चुके हैं, पढ़ने वाले सभी बच्चे उन्होंने शुरुआत कर दी है पढ़ने की, लेकिन कुछ बच्चे अभी भी जो पहली बार एग्जाम देंगे, मात्र तीन महीने का समय बचा हुआ है, उसमें आपको बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं। आपको इंग्लिश भी पढ़ना है, आपको फिजिक्स पढ़नी है, आपको मैथमेटिक्स पढ़ना है, बाई ग्रुप वालों को रीजनिंग और जीएस पढ़नी है। लेकिन फिर भी बच्चे अभी वेट कर रहे हैं वैकेंसी का। तो इसलिए जो आप पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं उनका सिलेक्शन क्यों नहीं हो पाता है, सबसे बड़ा रीजन है, जो बच्चा पहले से तैयारी कर रहा है वो वैकेंसी का कभी वेट नहीं करता भाई। बहुत बड़ी बेवकूफी होगी कि अभी भी आप वैकेंसी का वेट कर रहे हैं जब आपको पता है कि हर साल वैकेंसी आनी है, वो कंफर्म है, थोड़ी बहुत डिले हो जाती है, तो फिर आप वेट क्यों कर रहे हैं। सबसे पहली बात, तीन महीने का समय रह गया है, याद रखिएगा, उससे ज्यादा समय नहीं है। सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होगी प्यारे बच्चे, सबसे इंपॉर्टेंट बात होगी कि सर मुझे सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, मतलब एक्स और वाई। सबसे पहले तो आप ये डिसाइड करो, ये बहुत बड़ी बेवकूफी होगी कि सर किसकी तैयारी करनी है। यदि आपका एक्स कमजोर है तो उसे आज ही पढ़ना बंद करिए, वाई पर फोकस करिए। यदि वाई में कोई इंटरेस्ट नहीं है, एक्स पर काम करना है तो प्लीज एक्स पर करिए। वो बच्चे बिल्कुल असफल हैं एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट मैं बोल रहा हूं, जिन्होंने डाउट है कि सर एक्स की तैयारी करूं कि वाई की करूं, दोनों में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है, बहुत टेढ़ी खीर है, सारे सब्जेक्ट को पढ़ना, ठीक है ना। दोनों की तैयारी के लिए आपको फिजिक्स भी पढ़नी पड़ेगी, आपको पता है रागा भी करना पड़ेगा, रागा भी पढ़ना पड़ेगा, आपको पता है इंग्लिश भी पढ़नी होगी, इंग्लिश, और आपको पता है मैथ्स भी पढ़ना होगा। ये बहुत बड़ी बेवकूफी होती है एक नए बच्चे के साथ, वो उल्टा सोचता है। जो नया बच्चा है वो क्या सोचता है कि शायद तुक्का लग जाएगा, एक्स में नहीं तो वाई में, वाई में नहीं तो एक्स में। ऐसा कभी नहीं हो सकता। आज ही एक एक परसेंट भी यदि आपको कॉमन सेंस है, आज ही ये डिसाइड करिए कि मुझे एक्स करना है या वाई करना है। दोनों जो कर रहे हैं वो केवल वही बच्चे करिए प्लीज, जिनको दोनों पर बहुत अच्छा एक्सपोजर है, बहुत अच्छी तैयारी है। यदि आपने अभी ट्वेल्थ किया है रिसेंटली, अभी आपने ट्वेल्थ किया है, मैं तीसरी बात यहां करने वाला हूं, आपने ट्वेल्थ किया है और आपका टेक्निकल अच्छा है तो भाई आप एक्स की तैयारी करिए। और यदि आप पहले से तैयारी कर रहे हैं, आपको पता है कि सर मेरा एक्स अच्छा नहीं है लेकिन बाई की मैं पहले से तैयारी कर रहा हूं, तो प्लीज आप बाई पर फोकस करिए। ये बहुत बड़ी बेवकूफी होगी, इस पॉइंट पर मैं ज्यादा फोकस कर रहा हूं, ऐसा प्लीज कभी मत करिएगा कि सर दोनों की तैयारी कर रहा हूं और देखी जाएगी तुक्का लग जाएगा, शायद एक्स या वाई में हो जाएगा। ये बहुत बड़ी बेवकूफी होगी। सेकंड पॉइंट क्लियर हुआ कि नहीं? सबसे पहले लास्ट के तीन महीने रह गए हैं, क्या करना होगा, एक्स और वाई ये आज ही डिसाइड करना होगा, याद रखिए आज ही। तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट, सबसे बड़ा भाई बहुत बड़ा रोल है मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट ये बहुत बड़ी गलती बच्चे जो सबसे ज्यादा करते हैं, जो एग्जाम पहली बार दे रहा होता है कि सर मुझे तो ये आइडिया ही नहीं था कि मॉक टेस्ट क्या होते हैं। आज से ही भले ही आपने कुछ नहीं पढ़ा है, रोजाना, मैं रोजाना की बात कर रहा हूं, सात दिन में एक दिन की बात नहीं कर रहा। यदि आप सात दिन में एक दिन टेस्ट लगा रहे हैं, आप बाहर हो चुके हैं, आप समझ लीजिए। यदि आप मुझसे सहमत हैं, जो बच्चे एग्जाम निकालें तो एक बार कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखिए कि सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। सबसे बड़ा रोल मॉक टेस्ट का होगा, आप कितना भी पढ़ लीजिए, आप कितना भी पढ़ लीजिए, आपको सबसे पहले क्या करनी पड़ेगी? थ्योरी। दिन में आपको टाइम निकालना पड़ेगा थ्योरी प्लस कंसेप्ट के लिए, थ्योरी प्लस कंसेप्ट के लिए, और आपको पर डे बेसिस पर शाम को मॉक टेस्ट लगाना है। बाई ग्रुप का पेपर 50 नंबर का आएगा, एक्स ग्रुप का पेपर 70 नंबर का आएगा। बाई ग्रुप में इंग्लिश भी 20 नंबर की होगी, एक्स में भी इंग्लिश 20 की होगी, दोनों में इंग्लिश कॉमन होगी। दोनों में इंग्लिश क्या होगी? कॉमन होगी। मॉक टेस्ट, यह सच में आप चाहते हैं कि Selection होना, आज से ही अगले 3 महीने तक एक भी दिन मॉक टेस्ट स्किप नहीं होना चाहिए। इस पर सर इतना फोकस क्यों कर रहा हूं मैं? यार मुझसे आप पूछोगे सर कितना रोल है मॉक टेस्ट का, तो मैं यार बता दूं आपको 80% मॉक टेस्ट का रोल है और 20% आपके पढ़ने का रोल है। मॉक टेस्ट से ही आपको पता चलेगा मेरा स्कोर कितना है, मॉक टेस्ट से ही आपको पता चलेगा टाइम मैनेजमेंट क्या होता है, मॉक टेस्ट से ही आपको पता चलेगा एक्यूरेसी क्या होती है, मॉक टेस्ट से ही आपको पता चलेगा नेगेटिव मार्किंग करके कितना, कितने गलत नहीं करने हैं। ये सब कुछ क्लियर होगा मॉक टेस्ट से। कितनी भी थ्योरी आप पढ़ लीजिए, 4 साल पढ़ लीजिए, जब तक आप मॉक टेस्ट नहीं लगाओगे, पहली बार जब लगाओगे आपको लगेगा अरे ये क्या हो गया, मैंने थ्योरी कंप्लीट 100% खत्म की थी लेकिन मॉक टेस्ट में तो अभी भी मैं फेल हूं। आज से ही मॉक टेस्ट लगाना शुरू करिए, आज ही, इसमें डिले नहीं हो जाना चाहिए और अगले 3 महीने तक मॉक टेस्ट चलने चाहिए। ऑनलाइन लगाना प्रैक्टिस करिए, क्योंकि पेपर भी ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। एक बड़ी बात, बहुत बड़ी, जो बच्चा ये सोच रहा है कि सर अभी क्या है, अभी तो बहुत टाइम है, अरे भाई Selection लेने वाले बच्चों ने पह-, 3 महीने पहले से तैयारी करना शुरू कर दिया है, आपको ये पता भी नहीं होगा। अरे जो पढ़ने वाले बच्चे हैं भाई, उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया है 3 महीने पहले से इस इंटेक के लिए। जब इससे पहला इंटेक हुआ था उसमें वो फेल हुए थे, तभी उन्होंने टारगेट कर लिया 10 दिन बाद कब अगले के लिए तैयारी करनी है। और कुछ बच्चे अभी भी वेट कर रहे हैं वैकेंसी का, जो कि बहुत बड़ी बेवकूफी होगी। सर ये तीसरी बात हो गई मॉक टेस्ट की, याद रखिए। अब हम बात चलते हैं बहुत बड़ी चीज, सर एक ऐसा सब्जेक्ट कौन सा है जिसमें अच्छा स्कोर कर लिया तो बहुत नैया पार हो जाएगी, इंग्लिश। चाहे आप एक्स की तैयारी कर रहे हो चाहे बाई की तैयारी कर रहे हो, बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है इंग्लिश। 20 नंबर की इंग्लिश होगी, याद रखिएगा। एक्स और वाई दोनों में कॉमन इंग्लिश एक ही पेपर आएगा इंग्लिश का, रागा अलग होगा, फिजिक्स अलग होगी, मैथ अलग होगा, लेकिन इंग्लिश का कॉमन पेपर होगा, एक ही पेपर होगा। और याद रखना इंग्लिश का पेपर एक ऐसा पेपर है जो बिल्कुल फ्री के नंबर हैं। भाई सच बता रहा हूं, फ्री के नंबर हैं। वोकेबुलरी, पैसेज और ग्रामेटिकली कंसेप्ट तीनों से ही आ रहा होता है। तीन से चार नंबर का पैसेज होगा, उस पर फोकस करिए। तीन से चार नंबर की वोकेबलरी होगी और 20 में से 10, ग्यारह से 12 क्वेश्चन कंसेप्ट से होंगे। Preposition, article, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, जो भी सारे टॉपिक्स हैं। इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा कि इंग्लिश पर कैसे फोकस करना होगा। आपके लिए बहुत तगड़ी मैं वोकेबलरी और पैसेज की सीरीज लेके आ रहा हूं बहुत जल्दी ही, बहुत जल्दी। जिस दिन आपका नोटिफिकेशन आएगा उसके तुरंत बाद में। इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट होगा जो बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट होगा, याद रखिएगा इस बात का। इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट होगा जो कैसा सब्जेक्ट होगा, बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट होगा। तो प्लीज भाई इंग्लिश को ऐसा कर लीजिएगा कि 20 में से आपके 18 नंबर, 17 नंबर, 15 से ऊपर का स्कोर लेके चलना होगा। इंग्लिश इतना बड़ा रोल प्ले करेगा बहुत ज्यादा। यदि आप बाई ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं और रागा में आपके 30 में से रागा में यदि आपके 25 नंबर आ गए, इंग्लिश में 15 आ गए, तो ये 40 नंबर होते हैं। और यदि आपके रागा में 25 आए और इंग्लिश बिल्कुल बेकार है तो ये बहुत बड़ी बेवकूफी होगी, आप क्लियर नहीं कर पाओगे। सबकी सेक्शनल कट ऑफ अलग अलग जाती है, ये शायद आपको पता होगा। पांचवा पॉइंट क्या है? पांचवा पॉइंट है सर सेक्शनल कट ऑफ। भैया ऐसा ना हो कि आपने स्कोर बहुत कर लिया लेकिन जो सब्जेक्ट एक कमजोर है उसमें आप फेल हो गए। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं हर बार कि सर मेरा स्कोर बहुत अच्छा था, मैं ओवरऑल पास हो गया था, मैंने कट ऑफ को क्लियर कर लिया था, लेकिन मैं फिजिक्स में फेल हो गया, मैं आधे नंबर से मैथ में फेल हो गया, मैं इंग्लिश में फेल हो गया। सेक्शनल कट ऑफ का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके लिए क्या करना होगा, जो सब्जेक्ट कमजोर है भाई, जो वीक सब्जेक्ट हैं, जो आपके सब्जेक्ट कमजोर हैं उन पर ज्यादा फोकस करिए प्लीज। जो सब्जेक्ट आपके कमजोर हैं उन पर फोकस करिए, जिससे सेक्शनल कट ऑफ क्लियर होना चाहिए। सेक्शनल कट ऑफ होता है, आपको पता होनी चाहिए। इंग्लिश का 20 में से 10 नंबर कम से कम आने चाहिए, फिजिक्स में 7 नंबर, मैथ में 7.5 नंबर और आपको रागा में बीस तीस में से 15 नंबर। ये बात आपको पता है या नहीं पता है? नहीं भी पता है तो कोई बात नहीं है। हर सब्जेक्ट में अलग-अलग पास होना पड़ता है। एयरफोर्स में अलग-अलग पढ़ना पड़ेगा, अलग-अलग पास होना पड़ेगा। आपने इंग्लिश में बहुत अच्छे नंबर ले आए, फिजिक्स में बहुत अच्छे आ गए और मैथ में फेल हो गए, रागा में बहुत अच्छा आ गया और इंग्लिश में फेल हो गए, कोई फायदा नहीं है। चाहे आपका 50 में से सपोज करो कितना भी नंबर हो या 70 में से, लेकिन सेक्शनल कट ऑफ क्लियर नहीं हुआ, आपको बाहर कर दिया जाएगा। ये बहुत बड़ी बात। तो पांचवा पॉइंट क्या हुआ, सेक्शनल कट ऑफ का मतलब हुआ हर सब्जेक्ट में पास होना होगा। जो सब्जेक्ट कमजोर है उस पर स्पेशल फोकस करना शुरू करिए। स्पेशल फोकस, एक भी दिन वेस्ट नहीं होना चाहिए। If you want to be get selected for intake zero second 2024, मैं फिर ये रिपीट कर रहा हूं, बार बार आऊंगा बीच में आपको मोटिवेट करने के लिए, बताने के लिए, लेकिन प्लीज टाइम इतना और है नहीं जितना आप सोच रहे हैं। तीन महीने भी नहीं मिलेंगे, पूरे मार्च के लास्ट वीक में hundred percent examination will be conducted, hundred percent exam करा लिया होगा आपका, तुरंत मार्च के बाद में अप्रैल में रिजल्ट आ जाएगा पंद्रह से बीस में, और उसके बाद Group-discussion स्टार्ट हो जाएगा फेज सेकंड। उसकी टेंशन अभी आप छोड़ दीजिएगा, फेज सेकंड की टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा, वो आपके लिए सफिशिएंट टाइम मिलेगा। पांचवा पॉइंट क्लियर हुआ या नहीं हुआ? बिल्कुल क्लियर हो गया। मैं थोड़ा सा आगे और बढ़ रहा हूं, अभी इसी में मैं आगे बढ़ रहा हूं। ये पांच पॉइंट यदि आपके क्लियर हो गए तो लास्ट के तीन पॉइंट और रह गए जो इंपॉर्टेंट हैं। अगला पॉइंट क्या है? हमने इंग्लिश की बात कर ली, हमने सेक्शनल कट ऑफ की बात कर ली, हमने तीन महीने का समय बचा हुआ है, हमने हाँ उस पर फोकस कर लिया कि मॉक टेस्ट का बड़ा रोल क्या है। अब लास्ट चीज क्या बचती है, जब भी आप थ्योरी प्लस कंसेप्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्योरी प्लस कंसेप्ट। और सर मैं कैसे पढ़ाई करूं, इसको कैसे पढ़ूं, कहां से पढ़ूं, ऑनलाइन पढ़ूं या ऑफलाइन पढ़ूं, ये बड़ा क्वेश्चन है बच्चों का। ऑनलाइन पढ़ूं या ऑफलाइन पढ़ूं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज एक बार, या सच में आप वीडियो देख रहे हैं यहां तक तो एक बार जय हिंद लिख दीजिए फटाफट से, एक बार जय हिंद लिख दीजिए, या सच में आपको ये इंफॉर्मेटिव वीडियो लगता है तो। ये बच्चों का बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि सर थ्योरी प्लस कंसेप्ट के लिए मैं क्या करूं, कहां से ऑनलाइन सही तैयारी हो गया ऑफलाइन? भाई ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, पर मेरे हिसाब से आज के टाइम में जितना बेहतर कंटेंट ऑनलाइन अवेलेबल है, मुझे लगता है ऑफलाइन उसके कंपैरिजन में दस परसेंट भी नहीं है। भाई जितना बेहतर कंटेंट ऑनलाइन अवेलेबल है, जितने सारे टीचर्स, उतने सारे फैकल्टीज, बहुत ही रिनाउंड टीचर पढ़ा रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट डला हुआ है, भाई उससे बेहतर मुझे नहीं लगता कि ऑफलाइन दस परसेंट भी इसके कंपैरिजन में आपको कहीं मिल पाएगा। Online is one of the best platform है। आप बिल्कुल गलत कर रहे हैं कि आप कहीं समय वेस्ट कर रहे हैं, आप कहीं समय वेस्ट कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी बेवकूफी होगी। मुझे लगता है ऑनलाइन से बेहतर कोई ऑप्शन ही नहीं है। ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, ऑनलाइन आप क्लास ले सकते हैं, ऑनलाइन कहीं से भी ले लीजिए जहां से आपको अच्छा लगे, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा यहाँ। ये आपको में बहुत सारे लोग अच्छा मेहनत कर रहे हैं, लाइक परमार सर हो गए, ठीक है ना, और भी बहुत लोग हैं जहां से आप पढ़ाई कर सकते हैं बहुत बेहतरीन कंटेंट के साथ। इंग्लिश के लिए मैं बहुत जल्दी बेहतरीन कंटेंट आपके लिए स्पेशली दो सौ पैसेज और लगभग एक हज़ार वोकेबलरी ट्रिक्स से और पूरा ग्रामर का कंसेप्ट जल्दी ही लेके आ रहा हूं, बहुत जल्दी। और दो सौ मॉक टेस्ट होंगे, प्रॉपर तरीके से टेस्ट पेपर कराऊंगा, याद रखिएगा। तो ये जो क्वेश्चन बच्चों का था कि सर मैं ऑनलाइन तैयार करूं कि ऑफलाइन, याद रखिएगा ऑनलाइन से बेस्ट कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, ऑनलाइन से बेस्ट कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। अगली बात क्या है भाई, अगली बात और कर लेते हैं।
ये बात क्लियर हो गई सर, छठवां पॉइंट क्लियर हो गया, लास्ट सातवां पॉइंट बचा हुआ है। सर मुझे ये बताइए एक्स और वाई के लिए कितनी तैयारी करूं, सेफ स्कोर क्या होगा? सबसे बड़ा क्वेश्चन, सेफ स्कोर क्या होगा गर्ल्स और बॉयज के लिए, ये एक बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। सेफ स्कोर क्या होगा इसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी मैं आपको बता देता हूं सर सेफ स्कोर क्या होगा। सेफ स्कोर मैं कितना स्कोर अभी करूं जिससे कि सेलेक्ट हो जाऊं, यदि मैं दोनों की बात यहां कर रहा हूं बॉयज और गर्ल्स के, फाइनल तक मैं आपको क्लियर कर देता हूं। यदि आप एक्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप वाई की तैयारी कर रहे हैं, याद रखिएगा यदि आप एक्स की तैयारी कर रहे हैं और बॉयज हैं और यदि आपके 30 मार्क्स आ रहे हैं, आप फाइनली 100% एनरोलमेंट लिस्ट तक सेलेक्टेड हैं। 29 नंबर पे सबका वेटिंग लिस्ट नहीं आया, सबको मेन लिस्ट में रखा गया इस बार, मतलब फाइनल सबकी ज्वाइनिंग हो गई। 28 नंबर पे सबकी ज्वाइनिंग होगी, आपको पता होना चाहिए। और यदि आप बाई ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो 35 आ, का स्कोर है ये एक सेटिस्फैक्ट्री स्कोर होगा भाई। 35 का जो स्कोर है, 35 प्लस का स्कोर, ये बिल्कुल 100% सेटिस्फैक्ट्री स्कोर होगा। और यदि आप गर्ल्स हैं और एक्स की तैयारी कर रहे हैं तो 25 ये बेस्ट स्कोर है। और यदि आप बाई की तैयारी कर रही हैं तो 27 से लेके और 30 ये फाइनल तक आपको कोई नहीं रोक सकता। ये फाइनल की बात मैं कर रहा हूं, आपको कोई नहीं रोक सकता। ये सेफ स्कोर की बात कर रहा हूं। जिन बच्चों के क्वेश्चन है कि सर सेफ स्कोर का क्या सिनेरियो रहेगा, भाई बॉयज हैं यदि आप बॉयज और एक्स में आपके 30 फाइनल तक बिल्कुल सेफ, और बाई में 35 का स्कोर अभी लेके चलना पड़ेगा। अभी 3 महीने बचे हुए हैं, इससे ऊपर आ रहा है तो बहुत सोने पर सुहागा होगा, मतलब बहुत अच्छी बात होगी। यदि आप गर्ल्स हैं और आपके एक्स में 25 हैं और बाई में 27 से 30 हैं तो ये 100% बेस्ट स्कोर होगा। ये सेफ स्कोर की बात मैं कर रहा हूं। उन बच्चों को लगता है कि सर सेफ स्कोर, तो ये कहानी हो गई। लास्ट के और पॉइंट क्या रह गए सर, इंपॉर्टेंट बातें, कुछ भी इंपॉर्टेंट अब इसके अलावा नहीं है, पूरा मैंने निचोड़ कर दिया है। लेकिन फाइनली एक बात कहना चाहूंगा, फिर से रिपीट कर रहा हूं, बहुत बड़ी बेवकूफी होगी, बहुत बड़ी, कभी भी घर पर आप खाली बैठे हो, वैकेंसी का वेट कर रहे हो। मुझे यह समझ में नहीं आता है, हर बार वैकेंसी आनी है, वो कंफर्म भी है कि आनी है, कोई रोक नहीं सकता, हर साल आ भी रही हैं, फिर भी आप पता नहीं क्यों इस क्वेश्चन को 100 बार पूछते हो कि सर वैकेंसी आएंगी मैं फिर तभी पढ़ना शुरू करूंगा, तभी से मैं तैयारी शुरू करूंगा। आप रेस से बाहर हो जाओगे, आप Selection से बाहर हो। पढ़ने वाले बच्चों ने 3 महीने पहले तैयारी करना शुरू कर दिया था इस इंटेक के लिए, पढ़ने वाले बच्चों ने बहुत पहले तैयारी करना शुरू कर दिया इस इंटेक के लिए, तो आप कैसे कॉम्पीट कर पाएंगे उनसे, किस तरीके से आप उनको हरा पाएंगे, किस तरीके से आप Selection ले पाएंगे भाई। इसीलिए अभी कह रहा हूं 3 महीने मतलब 90 डेज बहुत समय है, अभी भी बहुत समय है एग्जाम Selection लेने के लिए। भले ही आप पहली बार एग्जाम दे रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ता 100%, लेकिन जो बातें मैंने कही हैं उन पर पूरा 100% अमल करिएगा आज ही, आज से ही।
कल नहीं होनी चाहिए, आज से ही, अभी से हंड्रेड परसेंट और आप सेलेक्ट होंगे। फेज सेकंड के लिए आप जानते हैं Sudhir Defence Academy best solution है, उसकी आप टेंशन अभी से मत लीजिए। फेज सेकंड के लिए मैं सब कुछ पूरा पढ़ा दूंगा। वीडियो पसंद आया है हंड्रेड परसेंट चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए वीडियो देखते ही, ठीक है ना। और आपके लिए बहुत ही जल्दी स्ट्रेटेजिक वीडियो सारे आने वाले हैं। सिस्टमेटिकली इंग्लिश में कैसे स्कोर करना होगा, रागा में कैसे करना होगा, एक्स का कैसे करना होगा, सब कुछ आपके लिए बहुत जल्दी लेके आने वाला हूं। आपके तब तक के लिए थैंक यू सो मच, बहुत बहुत आभार for your continued love and support. Love you all.